विराट कोहली उन खिलाडियों में शामिल हैं, जिन्हें फैंस हमेशा खेलता देखना चाते हैं, लेकिन ये संभव नहीं, क्योंकि हर एक खिलाडी को एक वक्त के बाद सन्यास लेना पड़ता है, T20 विश्वकप 2024 के बाद विराट T20 फॉर्मेट से विदा ले सकते हैं, इन खबरों के बीच उन्होंने खुद अपने रिटायर्मेंट पर बड़ा बयान दिया है, कोहली खुद मानते हैं कि वो हमेशा तो नहीं खेल सकते, लेकिन जब तक वो खेल रहे हैं, तो कोई ऐसी चीज नहीं छोड़ना चाते, जिसका उन्हें बाद में पच्चतावा होगा होस्ट के इस सवाल पर कोहली ने कहा, स्पोर्ट्समेन के रूप में हमारा करियर खत्म होगा, इसलिए मैं वापस काम कर रहा हूँ, मैं ये सोचते हुए अपना करियर खत्म नहीं करना चाहता कि शायद मैंने ये कर लिया होता, क्योंकि मैं हमेशा नहीं खेल सकता विराट कोहली ने आगे बताया कि मेरे लिए क्रिकेट में कोई काम अधूरा न चोड़ना और बात में पच्तावा न करने के बारे में है, एक बार मेरा हो गया तो, मैं चला जाओंगा, आप मुझे कुछ वक्त के लिए नहीं देख पाएंगे, जब तक मैं खेल रहा हूँ मैं सब कुछ देना चाहता हूँ, जो मेरे पास है, बस यही चीज है, जो मुझे आगे जाने के लिए प्रेरित करती है, विराट कोहली के इस बयान से फैंस दुखी है, इस वीडियो पर एक यूजर ने कमेंट में लिखा, इससे मेरी नीन्द खराब होगी, कभी खेलना बं मत करिये विराट कोहली, विराट कोहली इस वक्त जबरदस्त फॉर्म में है, वो इस सीजन सबसे ज्यादा रन बनाने वाले बल्ले बाज है, आरसीबी के लिए 13 मैचों में उन्होंने 66.10 की औसत और 155.16 की स्ट्राइक रेट से 661 रन बनाए हैं, वे इस सीजन एक शतक भी लगा चुके हैं, विराट के नाम इस लीग में सबसे ज्यादा रनों की रिकॉर्ड भी है, वे 2008 से लेकर अब तक 7,924 रन बना चुके हैं, जिन में 8 शतक और 55.50 शामिल हैं.